Hello friends, welcome to my YouTube channel Bharat studies. आज इस चैनल पर हम लोग SSC CGL 2021 के 23 अगस्त के सेकंड शिफ्ट के इंग्लिश के पेपर को सॉल्व करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है टू बी, एक ईडियम, एक ईडियम दिया हुआ है to be light years away, तो इसका हमें मीनिंग बताना है। तो to be light years away मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? मीन्स होता है अभी के तुलना में कोई चीज़, आ, कोई चीज़ प्रेजेंट या पास्ट, फ्यूचर या पास्ट में जो है, आ, वो चीज़ जो है बहुत लंबे समय, बहुत दूर तक होना, मीन्स उससे कोई मेरा वास्ता ना हो। ये जो होना चाहिए अभी की तुलना में होना चाहिए। An extremely long time from now in the past और फ्यूचर, अभी की तुलना में वो, वो चीज़ जो है बहुत या तो पास्ट का होना चाहिए या फिर फ्यूचर को होना चाहिए। तो ये मीनिंग हमारा किस में है फ्रेंड्स? ऑप्शन बी में है। तो बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स हम लोग अब सेवेंटी सेवन्थ क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। पॉन्डर, पॉन्डर का हमें क्या बताना है? सिनोनिम बताना है। पॉन्डर मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? पॉन्डर मतलब होता है विचार करना, विचार करना या चिंतन करना, विचार करना या चिंतन करना। टर्मिनेट मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? इसका हमको सिनोनिम बताना है। टर्मिनेट मतलब होता है समाप्त करना, समाप्त करना। सेलिब्रेट मतलब होता है मनाना, खुशियाँ मनाना, जैसे कोई पार्टी सेलिब्रेट करता है। एजिटेट मतलब होता है चिंता या फिर चिंता करना, चिंता होता है या फिर चिंता करना, मीन्स दुख में होना। मेडिटेट मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? मेडिटेट मतलब होता है, दो मीनिंग होता है फ्रेंड्स। एक तो मेडिटेट हम लोग जो करते हैं, दूसरा सेकंड मीनिंग फ्रेंड्स विचार करना भी होता है, विचार करना भी होता है, चिंतन करना भी होता है। तो हमें सिनोनिम बताना था पॉन्डर का, तो पॉन्डर का सिनोनिम क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? मेडिटेट, ऑप्शन डी। तो डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स हम लोग सॉल्व करते हैं सेवेंटी एट क्वेश्चन को। बैंग, बैंग का हमें क्या बताना है? सिनोनिम बताना है। बैंग मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? बैंग मतलब होता है कोई चीज़ को पीटना होता है, कोई चीज़ को पीटना। तो राइड मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? राइड मतलब होता है बाइक की सवारी करना, मीन्स बाइक चलाना या फिर साइकिल चलाना। बाइक, बाइक साइकिल, इस, इस सबको चलाने के लिए क्या यूज करते हैं? चलाना। यहाँ पे चलाना का जो मीनिंग होगा फ्रेंड्स, ये, ये यहाँ पे हम कौन सा वर्ड यूज करेंगे? राइड, स्पेशल वर्ड है फ्रेंड्स। साइकिल के केस में, बाइक के केस में राइड यूज किया जाता है, ये हमें याद रखना है फ्रेंड्स। सेकंड वर्ड है फ्रेंड्स बीट। बीट जो है फ्रेंड्स, हमें बैंक का सिनोनिम पूछा जा रहा था, बीट ही हमारा आंसर हो जाएगा। बीट ही, बीट मतलब क्या होता है? पीटना होता है, तो हमारा आंसर जो हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन बी हो जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स हम लोग रेस्ट टू ऑप्शन को भी मीनिंग हम लोग जान लेते हैं। रैंग मतलब क्या होता है? रिंग का भीतरी है, रिंग मतलब बजना होता है, रिंग रैंग रैंग। सिंग मतलब गाना, सिंग का, सिंग का वीटू है, सिंग सैंग संग गाना होता है ना, सिंग मतलब। तो इससे तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर बी हमने देख लिए हैं। चलिए अब हम लोग सेवेंटी नाइन्थ क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। The spider on the wall frightened Jiya, तो ये, ये हमें इसका हमें पैसिव वॉइस बनाना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ऑब्जेक्ट क्या है? जिया है, जिया, और ये सब्जेक्ट है, फ्राइटेंड क्या है? We to है, सिंपल पास्ट टेंस में है, ये ऑब्जेक्ट है। तो पहले ऑब्जेक्ट आएगा, जिया आएगा, जिया है, जिया तीनों में है। उसके बाद ये सिंपल पास्ट है तो क्या है, क्या आएगा? वाज वेयर स्ट्रक्चर आएगा, object plus was were plus V three. Object Jiya है, उसके बाद वाज या वेयर, तो एक सिंगुलर है तो वाज आएगा, तो वाज इसमें है, इसमें तो सी में तो हैड है और डी में तो हैज़ बीन है, तो ये नहीं आएगा। Was frightened by the spider on the wall, हमारा बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग सॉल्व करते हैं एटी एथ क्वेश्चन को। कौन सा स्पेलिंग रॉन्ग है ये हमें बतलाना है। प्रायरिटी, ये क्या होता है? ये स्पेलिंग एकदम राइट है। इसका मतलब क्या होता है? महत्व, महत्वता देना, महत्व किसी चीज़ को होता है ना, देते हैं। डिटेक्टिव मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? ये भी स्पेलिंग राइट है फ्रेंड्स। डिटेक्टिव मतलब जासूस होता है, जासूस को हम डिटेक्टिव कहते हैं। एविडेंस मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? एविडेंस मतलब सबूत होता है, सबूत, जैसे कि कोर्ट में पेश करते हैं सबूत, तो सबूत होता है। वैक्सीन, फ्रेंड्स यहाँ पे जो रॉन्ग स्पेलिंग है वो वैक्सीन का है। यहाँ पे वैक्सीन में बी ए एक सी दिया हुआ, तो यहाँ क्या आएगा? डबल सी आएगा। वैक्सीन मतलब क्या होता है? टीका होता है, टीकाकरण करना, टीका होता है। तो यहाँ पे डबल सी आएगा। ये स्पेलिंग फ्रेंड्स रॉन्ग था। ऑप्शन डी जो है यहाँ एक सी दे रखा है, तो यहाँ पे एक सी के प्लेस पे डबल सी आएगा, ये डबल सी आएगा। फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं एटी फर्स्ट क्वेश्चन को। हमारा एटी फर्स्ट क्वेश्चन में है ए फॉक्स। फ्रेंड्स अब इसको फ्रेंड हम ऑप्शन के हेल्प से सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं सी डी बी ए है ए में, बी में डी सी ए बी है, सी में सी ए बी डी है, डी में बी सी डी ए है। तो जैसा कि हम जानते हैं ऑप्शन ए जो है सी से स्टार्ट हो रहा है, ऑप्शन सी जो है सी से स्टार्ट हो रहा है, बी डी से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए इसका प्रोबेबिलिटी नहीं हो आंसर होने का। डी बी से स्टार्ट हो रहा है, ये भी ये कैंसिल हो जाएगा। तो हमारा बचा कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन, ऑप्शन ए और सी, क्योंकि दोनों में फर्स्ट जो है फर्स्ट लेटर सी कॉमन है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हमें ये चेक करना है डी होगा या ए होगा। चलिए अब हम चेक करते हैं।
नाइट सी में a dog and a and a cock and a cock having a struck up an acquaintance went out on their on their travels together. C के बाद ये पढ़ें, सी के बाद डी, डी को पढ़ते, डी को पढ़ते हैं। Nightfall found them in a forest, so the cock flying up on a tree perched among the branches while the dog dozed below at the at the fort. C D उसके बाद B A. As the night night passed away and the and the day dawned, the cock according to his custom set up a shrill crowing. B A. A fox hearing the cock uh, thinking to make a meal of him came and stood under the tree. Friends, जैसे हम देख रहे हैं ऑप्शन ए ही जो है इस सेंटेंस को मीनिंगफुल बना रहा है। सी डी बी ए ही होगा इस क्वेश्चन का right answer, means option E A ही होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम लोग मीनिंग को चेक करें तो सी को अगर रीड करें, कह रहा है एक मतलब कुत्ता एक मुर्गा है, दोनों क्या करता है, दोनों मिलता है, ठीक है, मिलता है और दोनों जो है साथ साथ यात्रा करता है, ठीक। उसके बाद डी में, उसके बाद रात हो जा रात हो जाती है और जंगल में दोनों मतलब घूम रहा है कुत्ता और मुर्गा, और रात रात हो जाती है। उसके बाद क्या होता है, जंगल में रात हो जाती है, दोनों जो है मुर्गा क्या करता है उड़ करके पेड़ पर चला जाता है और उसकी उसकी शाखा पर जो है बैठ जाता है मुर्गा। उसके बाद कुत्ता जो है वो भी वहीं पर पैर के हेल्प से हेल्प से वो जो है बैठ जाता है। उसके बाद होता है क्या है, बी, जो ही रात गुजरती है पास्ट अवे, उसके बाद क्या होती है, दिन होता है। उसके बाद मुर्गा क्या करता है, वो मुर्गा जो है अपना आवाज़ निकालता है। उसके बाद ए एक फॉक्स, उसके बाद एक लोमड़ी, लोमड़ी जो है मुर्गा की आवाज़ को सुन करके आ, मतलब आता आता है। Thinking to make a meal of him and came and stood under the tree. वो सोचता है कि खाना है हमारे लिए, तो वो जो है पेड़ के नीचे क्या होता है आ करके आ जाता है एक लोमड़ी। तो इस क्वेश्चन का जो है फ्रेंड्स यही मीनिंगफुल बना रहा है, मीन्स ये ही इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग सॉल्व करते हैं, अब हम लोग सॉल्व करते हैं एटी सेकेंड क्वेश्चन को। Can you dash between these two sets of green. Friends जब इस टाइप का क्वेश्चन आए, बिटवीन, बिटवीन से पहले कौन सा वर्ड आता है, या एक फ्रेजल वर्ब से रिलेटेड क्वेश्चन है फ्रेंड्स। डिस्टिंग्विश, उसके बाद these two है फ्रेंड्स, तो डिस्टिंग्विश एक ऐसा वर्ड है जिसके बाद जो है बिटवीन का यूज करते हैं। डिस्टिंग्विश बिटवीन मीन्स अंतर बताना, डिस्टिंग्विश के बाद बिटवीन यूज किया जाता है फ्रेंड्स, ये फ्रेजल वर्ब है। तो हमारा जो है इस एट्टी टू का राइट आंसर हो जाएगा option D. Rest two, rest three words है फ्रेंड्स, इसका हम लोग मीनिंग जान लेते हैं। डिटेक्ट मतलब होता है पता करना, पता करना। डाइवर्ट मतलब होता है रास्ता भटक जाना, रास्ता भटक जाना। डिस्ट्रैक्ट मतलब होता है ध्यान भंग हो जाना, ध्यान भंग हो जाना या फिर रास्ता भटक जाना, ध्यान भंग होना या रास्ता, रास्ता भटक जाना, ये भी सेंस देता है, रास्ता भटक जाना। तो फ्रेंड्स इसका डी हो जाएगा आंसर। चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं एट्टी थर्ड क्वेश्चन को। A fish out of water, इस, इसको, इस पर फ्रेंड्स हम लोग थिंक करते हैं। एक फिश है, मीन्स एक मछली है जो कि क्या है, जो कि पानी के बाहर है। सॉरी सॉरी नहीं बनाना था, पानी यहाँ है और पानी में, पानी में था मछली, इसको हमने बाहर कर दिया। तो, तो ये मछली के साथ क्या होगा, ये क्या होगा, ये feel uncomfortable in unfamiliar surroundings. ये पानी में रहती है मछली, इसको हम बाहर करेंगे, ये अपना सराउंडिंग जो है ये एयर में आ गया, तो अनफेमिलियर सराउंडिंग हो गया और ये क्या अनकंफर्टेबल फील करेगा, मीन्स इसे घुटन महसूस होगी। To feel uncomfortable, uncomfortable in unfamiliar surroundings. इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स ऑप्शन ए ही राइट आंसर हो जाएगा। मीन्स अनकंफर्टेबल अनफेमिलियर सराउंडिंग में अनकंफर्टेबल फील कर, फील करना, फील करना और फिश आउट ऑफ वाटर। चलिए ये राइट आंसर है। हम लोग एट्टी फोर्थ क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। The warden punish the students who violates the rules of hostel. यहाँ फ्रेंड्स स्टूडेंट में एस लगा हुआ है, मीन्स प्लूरल नंबर में है, तो यहाँ पे जो है एस लगा दिया, सिंगुलर वर्ब दे दिया, सिंगुलर वर्ब दे दिया, ये क्या है हमारा रॉन्ग है, ऐसा कभी नहीं होता है। तो हु इज़ वायलेटिंग, यहाँ पे अगेन जो है इस क्या है सिंगुलर, सिंगुलर वर्ब है, ये भी नहीं आएगा। Who violated ये हो सकता है। आर के बाद फ्रेंड्स we one आया, आर के बाद क्या आता है, हमेशा we three आता है, वॉइस का ये फॉर्म है फ्रेंड्स, तो ये भी नहीं आए, नहीं आएगा। तो नो सब्सटीट्यूशन, नो सब्सटीट्यूशन तो नहीं ही आएगा। तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स मीनिंग को भी अगर चेक करें, ये पनिश्ड ये we to में है, पास्ट इंडेफिनिट में है, तो इस मीनिंग को देखते हुए ऑप्शन बी जो है राइट आंसर हो जाएगा और ये मीनिंगफुल बना रहा है। The warden punish the students, warden जो है स्टूडेंट को पनिश किया, who violated the rules of hostel, जो भी हॉस्टल का रूल को जो तोड़ रहा था, जो हॉस्टल का नियम होता है, तो उस, उस जो तोड़ रहा था, मतलब जो तोड़ता था, who violated मतलब पास्ट का सेंस दे रहा है, जो तोड़ता था उसको वार्डन ने क्या किया, दंडित किया, दंड, दंड दिया उसे। तो यहाँ पे पास्ट का पास्ट पास्ट इंडेफिनिट का सेंस आ रहा है तो हु वायलेटेड आएगा। Option B is the right answer. अब हम लोग सॉल्व करते हैं फ्रेंड्स एट्टी फिफ्थ क्वेश्चन को। A person who entertains people by doing difficult feats. Feats मतलब क्या होता है friends? F E A T S, feats मतलब होता है फ्रेंड्स करतूत होता है, करतूत या एक्टिविटी। एक ऐसा व्यक्ति जो लोगों को एंटरटेन करता है, मतलब लोगों को हंसाता है, मनोरंजन करता है लोगों का, लोगों को, लोगों का क्या करके, कोई अपना करतूत दिखावा दिखा करके, कोई अपना कला को दिखा करके। तो ऐसा व्यक्ति को क्या कहेंगे जो अपना कला को दिखा करके या अपना छोटा मोटा जो भी मजा मजाकिया वो करतूत है वो दिखा करके लोगों को मनोरंजन करता है, तो ऐसे व्यक्ति को हम एक्रोबैट बोलते हैं। क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? एक्रोबैट बोलते हैं। इसका मतलब होता है कलाबाज या, या नट खेल दिखाने वाला, नट खेल, नाटक का खेल दिखाने वाला, नाटक का खेल, खेल दिखाने वाला, नाटक का खेल दिखाने वाला, आ, ये हमें इस एक्रोबैट मतलब होता है। एस्ट्रोनॉट, जो एस्ट्रोनॉट तो हम लोग जानते हैं जो स्पेस में जाता है उसको एस्ट्रोनॉट बोलते हैं। कॉमेडियन, परफॉर्मर कॉमेडियन, कॉमेडियन तो जानते हैं जो हंसी लगाता है, लोगों को हंसाता है। कॉस्मोनॉट, कॉस्मो मतलब फ्रेंड होता है यूनिवर्स, कॉस्मो मतलब होता है यूनिवर्स होता है, जो यूनिवर्स में जाता है उसको हम कॉस्मोनॉट बोलते हैं। जो स्पेस में जाता है उसको एस्ट्रोनॉट बोलते हैं। कॉमेडियन तो होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स हम लोग सॉल्व करते हैं एट्टी सिक्स क्वेश्चन को। तो ये फ्रेंड्स जो है ये नरेशन का क्वेश्चन है। Alas I have broken my brother's watch said he. तो ये अलास फ्रेंड्स, अलास फ्रेंड्स एक ऐसा वर्ड है जैसे मैं alas I have broken my brother's watch said he. तो इस, इसका बनेगा friends he exclaimed with sorrow I have broken my brothers brother's watch. तो सेड ही, अलास जो है सोरो को डिनोट करता है, तो एक्सक्लेम्ड विद सोरो तो आएगा ही। I have broken present perfect tense है तो क्या आएगा फ्रेंड्स? सेड ही, यानी सिंपल पास्ट टेंस है ये, सब्जेक्ट प्लस we to है, तो it means present perfect हो जाएगा। अंदर में प्रेजेंट परफेक्ट हमारा किस ऑप्शन में है? बी में है, ही हैड ब्रोकन। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन बी हो जाएगा। तो B is the right answer friends. चलिए फ्रेंड्स हम लोग सॉल्व करते हैं एट्टी सेवन्थ क्वेश्चन को।
एक्सपंज, एंटोनिम हमें बताना है किसका, एक्सपंज का। सबसे पहले फ्रेंड्स एक्सपंज मतलब होता है क्या है, एक्सपंज मतलब हमको होता है E X P U N G, expunge मतलब होता है हटाना, हटाना, टू रिमूव समथिंग, हटाना, टू रिमूव समथिंग, ये एक्सपंज मतलब होता है फ्रेंड्स। ड्रॉ मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, ड्रॉ मतलब होता है खींचना, कोई चीज़ को खींचना। वाइप मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, वाइप मतलब होता है पोंछना, कोई चीज़ को पोंछता है ना। वॉमिट मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, चूक होता है या फिर भूल होता है, ये तो जानते हैं। ऐड मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, जोड़ना। तो हमसे क्या पूछा जा रहा है, एक्सपंज का एंटोनिम मतलब एक्सपंज का उल्टा, हटाना क्या होगा, जोड़ना। किसी को हटा रहे हैं मतलब जोड़ रहे हैं, उल्टा अपोजिट हो जाएगा, ऐड हो जाएगा फ्रेंड्स। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स अब लोग सॉल्व करते हैं 88 क्वेश्चन को। If you dash to newspapers to news groups you often get hundreds of messages. तो if you dash to news groups तो सब्सक्राइब करेंगे, डिस्क्राइब, प्रैक्टिस, ऑफेंड। ऑफेंड मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, तो यहाँ फ्रेंड्स जैसा कि हम लोग चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो न्यूज़ ग्रुप्स को क्या करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। तो सबसे ज़्यादा सुटेबल जो वर्ड है हमारा वो हमारा ऑप्शन ए होगा, सब्सक्राइब। इस क्वेश्चन का friends right answer option A हो जाएगा। तो रेस्ट हम लोग ऑप्शन का मीनिंग जान लें। प्रैक्टिस तो हम लोग जानते हैं, अभ्यास करना। डिस्क्राइब मतलब वर्णन करना, वर्णन करना, वर्णन करना। प्रैक्टिस मतलब अभ्यास करना, ये नाउन है, सिर्फ अभ्यास होगा। ऑफेंड मतलब क्या होगा, ऑफेंड मतलब होगा, आ, बोलते हैं उसको अपमान करना, अपमान, टू इंसल्ट समवन, अपमान करना। फ्रेंड्स यहाँ पे सी है तो अभ्यास, अगर यहाँ पे एस रहता तो ये हमारा क्या हो जाता, प्रैक्टिस वर्ब बन जाता है, टी आई एस सी, ये हमारा वर्ब फॉर्म है, इसका मतलब होता है अभ्यास करना, अभ्यास करना। ओके फ्रेंड्स, चलिए फ्रेंड्स हम लोग सॉल्व करते हैं एटी नाइन्थ क्वेश्चन को। ए सेक्रेट, ए सेक्रेट और disguised way of writing means लिखने का जो है गुप्त तरीका, तो उस तरीके को क्या बोलते हैं जिसमें हम, आ, जो है गुप्त तरीके से लिखते हैं, तो उसको हम बोलते हैं फ्रेंड्स जैसा कि इम्बलेम। इम्बलेम मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, इम्बलेम मतलब होता है E M B L E M, emblem मतलब होता है फ्रेंड्स निशान, कोई चीज़ का चिन्ह या निशान होता है, निशान। सिंबल मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, सेम थिंग, चिन्ह या निशान। पजल मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, पजल मतलब होता है, पजल मतलब तो हम लोग जानते हैं, पजल रीजनिंग में चैप्टर भी है, पहेली होता है, पहेली बोल सकते हैं, जो जिसे सॉल्व करने में हमें समय लगे, मतलब उलझा हुआ क्वेश्चन जो होता है उसको हम कहते हैं पहेली। सीफर, इसका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा सीफर। सीफर मतलब होता है आ, मतलब गुप्त रूप से किसी चीज़ को गुप्त रूप से लिखना, और सेक्रेट और डिस्गाइज्ड वे ऑफ राइटिंग, किसी चीज़ को गुप्त तरीके से प्रकट करना, गुप्त तरीके से लिखित रूप में प्रकट करना, उसको हम कहेंगे सीफर। चलिए फ्रेंड्स हम लोग सॉल्व करते हैं नाइन्टी क्वेश्चन को। The conceptual sorry the concept became too much clear to me after my tutor showed me showed me the diagram. Concept जो है मेरा बहुत ज़्यादा क्लियर हुआ, जैसे ही जैसे ही ट्यूटर जो है मतलब टीचर जो हमने हमें डायग्राम दिखाया तो आ, मतलब टीचर ने। तो यहाँ फ्रेंड्स हमें किस पार्ट में एरर है ये हमें फाइंड आउट करना है। फ्रेंड्स यहाँ पे कंसेप्ट जो है टू मच क्लियर, यहाँ पे टी डबल ओ टू मतलब होता है फ्रेंड्स हद से ज़्यादा, हद से ज़्यादा। तो यहाँ फ्रेंड्स टू मच वर्ड जो है सुटेबल नहीं है, मीन्स इसका यूज़ नहीं किया जाएगा। Become too much clear to me after my tutor showed me the diagram. तो यहाँ फ्रेंड्स जो है टू के प्लेस पे फ्रेंड्स जो आएगा वो आएगा ओनली मच आएगा, और क्लियर जो है फ्रेंड्स क्लियर के साथ हम क्या करेंगे, क्लियर का जो है ये एडजेक्टिव है फ्रेंड्स, ये क्या है एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव है तो इसको जो है हम कंपैरेटिव फॉर्म यूज करेंगे, clearer. The concept became much clearer to me after my tutor showed me the diagram. तो इस क्वेश्चन का right answer friends option D हो जाएगा। The concept became became के बाद फ्रेंड्स डायरेक्ट हम लोग मच क्लियरर लिखेंगे, उसके बाद फ्रेंड्स हम लोग टू मी, उसके बाद हम लोग टू मी लिखेंगे, यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा, टू मी से लेके यहाँ तक, ये हमारा जो है राइट आंसर हो जाएगा। The concept become much clearer to me after my tutor showed me the diagram. इस क्वेश्चन का right answer friends option D हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स हम लोग सॉल्व करते हैं नाइन्टी फर्स्ट क्वेश्चन को। ओबेज, ओबेज का क्या बताना है, एंटोनिम बताना है। ओबेज मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, मोटा होता है, मोटा का वो, क्या होगा एंटोनिम, पतला होगा। चलिए देखते हैं किस किस ऑप्शन में जो है हमें पतला मीनिंग आ रहा है। लार्ज मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, बड़ा होता है, ये तो नहीं होगा। स्टाउट, स्टाउट मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, स्टाउट मतलब मोटा होता है, ये तो सैनोनिम हो गया, ये भी नहीं होगा। स्लिम मतलब क्या होता है फ्रेंड, स्लिम मतलब होता है फ्रेंड्स पतला, पतला जो है इसका एंटोनिम हो जाएगा। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन सी हो जाएगा। लेकिन फिर भी फ्रेंड्स हम लोग, अ, रेस्ट जो वर्ड है उसका मीनिंग जान लेते हैं। ग्री, ग्रीजी मतलब होता है मतलब तेल से रिलेटेड है, तेल वाला उस टाइप से। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर स्लिम हो जाएगा। चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं नाइन्टी सेकेंड क्वेश्चन को। तो हमें क्या बतलाना है, हमें जो है कौन सा पैराजम्बल को क्वेश्चन है, तो फ्रेंड्स इसको हम ऑप्शन के हेल्प से सॉल्व करेंगे। यहाँ पे सी में है ए डी बी सी और डी में है डी ए बी सी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ए से स्टार्ट हो रहा है ये कैंसिल हो जाएगा, डी से स्टार्ट हो रहा है ये भी कैंसिल हो जाएगा। तो ए और बी में जो है फ्रेंड्स सी से स्टार्ट हो रहा है, तो ये तो दोनों में सी कॉमन है, तो ये तो लॉक हो गया फ्रेंड्स। अब हमें ये देखना है बी होगा या फिर ए होगा, मीन्स सेकेंड, सेकेंड वाला सेंटेंस क्या होगा। चलिए फ्रेंड हम लोग सी को पढ़ते हैं और देखते हैं meaning. Shubha did really have a close circle of friends and companions. They were Sarbasi and Panguli, the two cows living in their cowshed. C के बाद बी पढ़ें। They even, they even understood the precious moments between them as she loved and cuddled them, scolded them and pleaded to them. C B, उसके बाद अगर ए को पढ़ा जाए, हम्म, ए को पढ़ाते हैं। Though they had never ever heard of Shubha utter their names, they, uh, they unfailingly recognized her footsteps as she came into their shed. No, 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 no. C के बाद सी बी डी ए अगर रीड करें तो Shubha did really have a close circle of friends and companions. They were Sarbasi and Panguli, the two cows living in their cow shed. Uh, C के बाद B, they even understood the precious, uh, moments between them as she loved and cuddled them, scolded them and pleaded to them. C B, उसके बाद D, uh, they understood the, they understood the silent melancholy tune of her unspoken words during those moments and the intensity of her expressions more easily than the spoken language of other humans. D A. Though they had never ever heard Shubha utter their names, uh, they unfailingly recognized her footsteps as she came into their shade. Mm, C.
फ्रेंड्स इसका जो है सी ए डी बी जो है हमारा, ये फ्रेंड्स ये जो है हमें सी ए डी बी जो है ये इसे मीनिंगफुल बना रहा है इस पैसेज को। तो हमारा जो है friends C A D B it means option B जो है फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, हम लोग अब सॉल्व करते हैं नाइन्टी थर्ड क्वेश्चन को। The minister along with his team members is expected to arrive shortly. तो the minister along with his team members is expected to arrive shortly. तो फ्रेंड्स यहाँ पे इज एक्सपेक्टेड टू अराइव, इसके प्लेस पे क्या आएगा ये हमें फ्रेंड्स बताना है। तो मीन्स इम्प्रूवमेंट का क्वेश्चन है, इम्प्रूव इसके जगह पे क्या इम्प्रूवमेंट आएगा ये हमें बतलाना है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जैसा कि यहाँ पे मिनिस्टर जो है फ्रेंड्स सिंगुलर है, सिंगुलर है तो इज एक्सपेक्टेड, तो इसके ये हमारा सब्जेक्ट है, तो इस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो है वर्ब आएगा। तो इसके लिए इज आया है, मीन्स सिंगुलर वर्ब है, सिंगुलर वर्ब है और सब्जेक्ट भी क्या है सिंगुलर है, द मिनिस्टर है। तो ये इसके अकॉर्डिंग ये राइट सही है फ्रेंड्स। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन ए ही हो जाएगा, no no substitution. Okay friends, अब हम लोग सॉल्व करते हैं। फ्रेंड्स इसका जो है नो सब्स्टिट्यूशन राइट आंसर हो जाएगा। हम लोग मूव करेंगे नाइन्टी फोर्थ क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। Okay friends, ninety fourth question में है Mister Rao asked asked the newcomer to his office if he will minded working late that that day. Friends will will ऐसा वर्ड है जिसके बाद हमेशा क्या आता है, we one आता है। यहाँ के यहाँ पे क्या है, विल है, विल के बाद क्या माइंडेड यूज किया गया, माइंडेड क्या है फ्रेंड्स, we three है, जो हमारा क्या है रॉन्ग स्ट्रक्चर है। तो विल के बाद क्या आएगा, माइंड आएगा, मीन्स we one के लिए, तो we one mind है, तो ऐसा हमारा will minded, ये रॉन्ग ऑप्शन डी। तो इस क्वेश्चन का right answer friends option D हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, अब हम लोग मूव करेंगे नाइन्टी फिफ्थ क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो इन कौन सा स्पेलिंग जो है फ्रेंड्स रॉन्ग है, इनोवेशन, इनोवेशन नया नया इनोवेशन होता है ये तो हम लोग जानते हैं फ्रेंड्स, ये ये राइट है स्पेलिंग। बैरिकेड, बैरिकेड मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, बाधा होता है, और इसका स्पेलिंग भी सही है। प्रीसियस, इसका स्पेलिंग फ्रेंड्स रॉन्ग है। प्रीसियस का स्पेलिंग क्या होगा? राइट स्पेलिंग होगा P R E C I O U S. Precious precious मतलब होता है महंगा। इन्फेक्शन, ये तो फ्रेंड इन्फेक्शन होता है, ये स्पेलिंग भी राइट है। तो फ्रेंड्स रॉन्ग स्पेलिंग कौन है? ऑप्शन सी का। तो ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, अब हम लोग सॉल्व करेंगे नाइन्टी सिक्स क्वेश्चन को। Essaouira's origin origins stretch back to prehistoric times and this spot on Morocco's Morocco's Atlantic coast dash a center of culture and commerce ever since dash. तो इस Essaouira's origins stretch back to prehistoric times and this spot on Morocco's Atlantic coast uh, dash a center of culture. तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या आएगा? ओके चलिए फ्रेंड्स हम लोग ऑप्शन को चेक करते हैं। बीन तो नहीं आएगा, तो यहाँ पे जैसा कि this sport है तो ये सिंगुलर है, सिंगुलर है तो have been तो कैंसिल हो जाएगा, have been तो नहीं आएगा। हैड भी का भी यहाँ पे मीनिंग नहीं दे रहा है, यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट का मीनिंग आ रहा है, मीन्स ऑप्शन बी ही हैज़ बीन आएगा friends. This sport singular number में है तो हैज़ बीन हमारा सिंगुलर सिंगुलर नंबर में सिंगुलर वर्ब है, तो हैज़ बीन ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। Origin stretch back to prehistoric times and this spot on Morocco's Atlantic coast has been a center of culture and commerce ever since. Okay, dash centuries. तो हमें डैश सेंचुरीज में क्या हमें फील कर, क्या होगा ये हमें फील करना है। In centuries, above centuries, for centuries, at centuries. ये फ्रेंड्स टाइम का, टाइम के बारे में बात हो रही है। तो फ्रेंड्स टाइम के रेस्पेक्ट में हम किस वर्ड, कौन सा वर्ड यूज़ करते हैं? सिंस तो फ्रेंड्स हम पॉइंट ऑफ टाइम के लिए यूज़ करते हैं। सेंचुरीज है सदियों के लिए, तो इन तो नहीं आएगा, अबव नहीं आएगा, एट भी नहीं आएगा। सिंस या फॉर जो है टाइम के केस में यूज होता है, ये पॉइंट ऑफ टाइम के लिए, ये पीरियड ऑफ टाइम के लिए। तो ऑप्शन सी जो है हमारा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। It means for centuries the harbour town was an important travel, was an important trading post dash both a seaport and as the north north western terminus of a caravan. तो हमें बी में फिल करना है। The the harbour town was an important trading post पोर्ट तो यहाँ फ्रेंड्स जो है फ्रॉम तो नहीं आएगा, एट भी नहीं आएगा, बाय भी नहीं आएगा, एज आएगा फ्रेंड्स। पोर्ट एज, एज यहाँ जो फ्रेंड्स यहाँ पे, यहाँ पे एज आएगा। फोर सेंचुरीज, यहाँ पे फोर आया, एफ ओ आर, फोर सेंचुरीज सदियों से the harbour town was an important trading post as both a sea port and as the north western, western terminus of a caravan, of a caravan dash, of a caravan dash. तो कारवां डैश को हमें फिल करना है friends, of a caravan dash, of a caravan dash, of a caravan way ये नहीं होगा, डायरेक्शन नहीं होगा। ऑफ ए कारवां हाईवे ये भी सुटेबल नहीं लगता है। ऑफ ए कारवां रूट, ये फ्रेंड्स कारवां के बाद ज़्यादा अप्रोप्रिएट है, ज़्यादा सुटेबल वर्ड है रूट, कारवां रूट ये आएगा। ऑफ ए कारवां R O U T E, as यहाँ पे एज, यहाँ पे for, for centuries the harbour town was an important trading post as both a sea port and as the north western terminus of a caravan route, route stretching across the desert to Timbuktu dash Africa's interior. तो स्ट्रेचिंग फैला हुआ है डेजर्ट टिम्बुकटू से टिम्बुकटू तक फैला हुआ है। तो टिम्बुकटू जो है फ्रेंड्स कहाँ पे है, तो ये अफ्रीका का जो है इंटीरियर में, मतलब अफ्रीका के अंदर है। तो यहाँ फ्रेंड्स अफ्रीका इंटीरियर से पहले कौन सा, कौन सा प्रीपोजिशन आएगा ये हमें बतलाना है। ओके फ्रेंड्स, हम लोग देखते हैं इन सबसे बेस्ट, तो फ्रेंड्स हमें इन ही लग रहा है, इन अफ्रीकाज इंटीरियर। अब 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 अफ्रीकाज इंटीरियर ये तो नहीं है फ्रेंड्स, ओवर अफ्रीकाज इंटीरियर ये रॉन्ग है, ऑन अफ्रीकाज इंटीरियर ये रॉन्ग है। तो हमारा फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा इन अफ्रीकाज इंटीरियर, ये हमारा राइट स्ट्रक्चर होगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe my YouTube channel Bharat Studies. If you like, if you like this video, please comment in the comment section box, uh, and bye and take care.